Hello friends, very good afternoon. कैसे हैं आप सब? होप आप सब अच्छे होंगे। तो आज हम स्टार्ट करने वाले हैं class seven geography chapter number five के कुछ क्वेश्चन आंसर इस वीडियो के अंदर हम डिस्कस करेंगे। चैप्टर हमारा रिलेटेड है वाटर से, यानी कि पानी से, उससे रिलेटेड कुछ क्वेश्चन आंसर्स हैं। तो चलिए आइए स्टार्ट करते हैं। Answer the following questions. Question number one is what is precipitation? Basically precipitation होता क्या है, ठीक है। तो अगर मैं आपको कुछ सिंपल वर्ड में अगर बताऊं कि प्रेसिपिटेशन एक प्रोसेस होता है, एक प्रक्रिया होती है जिसके थ्रू क्या होता है, जो हमारे क्लाउड्स होते हैं उनमें से जो ड्रॉपलेट्स बनते हैं, जो छोटे छोटे फॉर्म में पानी की बूंदें बनती हैं, वो नीचे की ओर लैंड पे फॉल करती हैं। वही हमारा प्रोसेस जो है पूरा प्रेसिपिटेशन कहलाता है। तो आइए देखते हैं आंसर में क्या कहता है कि the sun heat vaporise water into vapour. जब हमारी सन की जो हीट होती है, सन की जो गर्मी होती है, वो पानी को भाप में बना देती है, वेपर में कन्वर्ट कर देती है। These vapour cools down and condense to become a cloud. जब ये भाप जो है ऊपर की ओर जाता है और ऊपर की ओर जा कर के ठंडा हो करके गाढ़ा हो करके वो क्या फॉर्म कर लेता है, बादल बन जाता है। These may then fall on the surface. उसके बाद क्या होता है, वही बादल जो है जब एयर उसको संभाल नहीं पाती है बेसिकली, ठीक है, जब वो क्लाउड बहुत ज़्यादा हैवी हो जाता है और हवा की जो कैपेसिटी होती है उससे बाहर हो जाता है, तो ये क्या जो क्लाउड होता है ये क्या हो जाता है, गिरने लगता है सरफेस पे, हमारी पृथ्वी की सतहों पर गिरने लगता है रेन के फॉर्म में, ठीक है, रेन के फॉर्म में वो गिरने लगता है या बर्फ के फॉर्म में या फिर स्लेट के फॉर्म में, यानी कि ओलों के साथ जो वर्षा होती है उनके फॉर्म में। These phenomena of water falling back onto the surface of the earth, ये जो प्रक्रिया होती है, जो फिनोमिना होता है पूरा, जिसके थ्रू हमारा पानी जो है वो वापस से हमारी अर्थ की पृथ्वी पे जो है हमारी अर्थ की सतह पर वापस से आ जाता है in the form of rain, हमारे बारिश के फॉर्म में, चाहे बर्फ़ के फॉर्म में, चाहे बारिश और ओलों के फॉर्म में, इसी पूरे प्रोसेस को हम प्रेसिपिटेशन कहते हैं। बेसिकली देखिए क्या होता है ना कि जो आपकी अर्थ की सतह है, यहाँ पे आपका पानी है, धूप की वजह से क्या होता है कि ये भाप बन जाता है और भाप बन के ऊपर जा कर के क्लाउड में फॉर्म हो जाता है, ठीक है, गाढ़ा हो जाता है। जब एयर इसको कंट्रोल नहीं कर पाती है, नहीं बर्दाश्त कर पाती है, तो ये छोटे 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 ड्रॉपलेट्स बनते हैं और वापस से हमारी अर्थ की सतह पर आकर के गिर जाता है। तो ये जो पूरा प्रोसेस होता है, जिस तरीके से भाप बनता है, वापस से हमारी पृथ्वी पे से पानी गायब होता है और वापस पानी आता है, उसी को प्रोसेस को हम प्रेसिपिटेशन कहते हैं, ठीक है।
Move to a next question, what is a water cycle. अब ये पूछ रहा है कि वाटर साइकिल क्या होता है। The process by which water continually change, वो प्रक्रिया जिसके थ्रू हमारा जो पानी है वो निरंतर चेंज करता है, अपने फॉर्म को, अपने रूप को जो है हमेशा चेंज करता है। एंड सर्कुलेट बिटवीन, और ये गोल गोल घूमता है हमारे ओशियन, हमारे वातावरण, एटमॉस्फेयर एंड लैंड, हमारे जमीन पे, is known as water cycle. इसी को हम क्या कहते हैं, वाटर साइकिल कहते हैं। जो प्रक्रिया होती है जिसके थ्रू हमारा पानी निरंतर जो है वो अपने रूप को बदलता है और हमारे ओशियन से उड़ता है, तापमान में जाता है, वातावरण में जाता है और वापस से लैंड पे गिरता है, उसी को हम वाटर साइकिल कहते हैं। ठीक है, समझ में आया? जैसे कि मैंने आपको बताया ना कि कैसे लैंड पे से पानी द-, गर्मी की वजह से उड़ता है, वेपर बनता है, फिर उसके बाद तापमान में, आ, वातावरण में जाके मिक्स हो जाता है, फिर वापस से ज़मीन पर आके गिर जाता है। तो ये हमारा पूरा वाटर साइकिल होता है। Next question is what are the factor affecting the height of the waves. कौन से ऐसे फैक्टर्स हैं, ठीक है, जो हमारे, अ, लहरों की हाइट को, यानी कि वेव्स की जो हमारी लहरें हैं उनकी हाइट्स को वो प्रभाव डालता है। The factor affecting the height, जो हमारा फैक्टर होता है वो अफेक्ट करता है वेव्स की हाइट को, वो कुछ इस तरीके से होता है। स्पीड ऑफ द विंड, जैसी स्पीड होगी, जैसी हवा की, अ, गति होगी, उसके हिसाब से वेव्स बनते हैं। अर्थक्वेक, वॉल्केनो इरप्शन और अंडर वाटर लैंडस्लाइड, जैसे भूकंप आता है या वॉल्केनो मतलब हमारा जो ज्वालामुखी होता है वो फटता है, या फिर पानी के अंदर लैंडस्लाइड, जमीन खसकती है, तो उसके कारण से जो है वेव्स बनते हैं। यानी कि अर्थक्वेक आता है तो भी हमारे पानी के वेव्स में कुछ ना कुछ प्रभाव पड़ता है, उसके वजह से भी हमारी लहरें जो हैं वो उसकी हाइट पे कुछ इफेक्ट होता है। उसी तरीके से
की वजह से क्या होता है कि जैसे मतलब हम लोग के अर्थ में जब भी क्या होता है, भूकंप आता है, अर्थक्वेक आता है, तो क्या होता है कि जो हमारे अर्थ के नीचे जो टेक्टोनिक प्लेट्स वगैरह होती हैं वो उनके मूवमेंट से, ठीक है, उसके मूवमेंट से अर्थक्वेक आता है। जब अर्थक्वेक आता है तो हमारी अर्थ के सरफेस पे भी वाइब्रेशन होता है, ठीक है। जब हमारा अर्थ का सरफेस पे वाइब्रेशन होता है तो उसकी वजह से ओशियन लेवल का भी जो सरफेस होता है उसमें भी वाइब्रेशन जनरेट होता है। और जैसा कि पानी के अंदर अगर वाइब्रेशन होता है तो वो काफ़ी गति से मतलब पूरे पानी में फैल जाता है, तो उसकी वजह से क्या होता है कि पानी की जो लहरें होती हैं वो वाटर की जो वेव्स होती हैं वो भी बनती हैं।
अब जब वॉल्केनो इरप्शन होता है, यानी कि जहाँ पे ज्वालामुखी फटता है, जब ज्वालामुखी फटता है तो इतनी फोर्स होती है, इतनी एनर्जी होती है कि वो आसपास के सरफेस पे भी प्रभाव पड़ाती है, ठीक है। तो जब भी हमारा वॉल्केनो फटता है तो उसके इर्द गिर्द अगर ओशन होता है या वाटर का कुछ भी पार्ट होता है तो उस पर भी अच्छा खासा प्रभाव पड़ता है। तो जैसे ही उस पर प्रभाव पड़ता है, आप ऑब्वियस सी बात है, आप कहीं मान लीजिए खड़े हैं, ठीक है, आप किसी चीज़ के ऊपर खड़े हैं, अगर आपके जिस चीज़ पे आप खड़े हो उसमें अगर मूवमेंट आ रहा है, ठीक है, उसमें हलचल हो रही है, तो ऑब्वियस सी बात है कि आप भी तो हिलोगे। अगर आप टेबल पे खड़े हो, टेबल कोई नीचे से हिलाएगा तो आप भी तो हिलोगे। तो उसी तरीके से होता है कि जब सरफेस पे वाइब्रेशन होती है, सरफेस पे जब थोड़ा बहुत मूवमेंट होता है, तो उसकी वजह से क्या होता है कि पानी पे भी उसका प्रभाव पड़ता है और पानी में लहरें उठने लगती हैं। तो वॉल्केनो इरप्शन की वजह से भी ऐसा होता है। अब पानी के अंदर भी कभी-कभी लैंडस्लाइड हो जाता है, ठीक है, ज़मीन जो होती है वो घसक जाती है। जैसे ही ज़मीन घसकती है तो क्या होता है, वहाँ स्पेस बन जाता है और उस स्पेस को अपने आप जो पानी है वो फिल कर देता है। और जैसे ही पानी फिल करता है, पानी नीचे की ओर भागता है, और जैसे नीचे की ओर भागता है पानी फिल होता है, उसमें भी क्या होता है, पानी में मूवमेंट आता है और वेव जनरेट हो जाती है। तो बेसिकली बहुत सारे ऐसे फैक्टर्स हैं जो हमारे वेव्स की हाइट को बता इफेक्ट करती है, प्रभाव डालती है। जैसे अगर हवा की गति बहुत तेज़ हो गई, स्टॉर्म वगैरह टाइप का, आंधी टाइप का अगर विंड चलने लगा तो तेज़ तेज़ से ह्यूज ह्यूज बड़ी बड़ी वेव्स उठने लगती हैं और वो एक तरह से तबाही की निशानी बन जाती है, ठीक है। तो अगर भूकंप आ गया और वॉल्केनो फट गया, हमारा ज्वालामुखी फट गया या वाटर अंडर वाटर लैंडस्लाइड हो गया, तो उसकी वजह से भी हमारी वेव्स पे काफ़ी प्रभाव पड़ता है। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा कहता है कि which factor affect the movement of ocean water. कौन सा ऐसा फैक्टर्स है जो हमारे ओशन के वाटर के मूवमेंट में प्रभाव डालता है, इफेक्ट डालता है। तो the factor affecting the movement of ocean, वो फैक्टर जो हमारे समुद्र के पानी में, उसके मूवमेंट में, उसकी हलचल में जो प्रभाव डालता है, जो फैक्टर, वो कुछ इस तरीके से है, आर एस फॉलोज। पहला टेम्परेचर, ऑब्वियस सी बात है अगर तापमान चेंज होता है तो उसके कारण भी क्या होता है कि पानी में, ओशन वाटर में इफेक्ट दिखता है, ठीक है। अब जैसे कि बहुत ज़्यादा ठंडी ठंडी हवाएँ चल रही हैं, बहुत तेज़ चल रही, तो तापमान क्या है, ठंडा हो गया है, तो उसकी वजह से भी पानी में मूवमेंट देखने को मिलता है। The gravitational pull of sun and moon, और जो हमारा सन और मून की वजह से जो गुरुत्वाकर्षण, उसका जो खिंचाव होता है, बेसिकली क्या होता है कि जब न्यू मून डे होता है तो नीप टाइड और स्प्रिंग टाइड बनता है, ठीक है। तो उसकी वजह से क्या होता है कि जो मून और सन होता है उसकी जो ग्रेविटेशनल पुल होती है उसकी वजह से हमारा ओशन का वाटर, वाटर जो होता है वो राइज होता है और फॉल होता है अल्टरनेटिवली, मतलब कि दोनों जो है वो होता रहता है, या तो कभी दिन में एक बार होता है या दिन में दो बार होता है। तो बेसिकली हमारे सन और मून की ग्रेविटेशनल पुल की वजह से भी, खिंचाव की वजह से भी ऐसा होता है, हमारे ओशन के वाटर में मूवमेंट आती है। वार्म एंड कोल्ड करेंट्स, अगर जब गर्म और ठंडी धाराएँ चलती हैं, ठीक है, जब हमारे गर्म, अ, करेंट्स होती हैं, जो धाराएँ होती हैं वो हमारे इक्वेटर ट्रॉपिकल रीजन से जब पोल की तरफ ट्रांसफ़र होती हैं, ठीक है, पोल की तरफ जब चलती हैं धाराएँ तो वो वार्म करंट कहलाती हैं, ठीक है, यानी कि हमारी गर्म धाराएँ होती हैं। लेकिन जब पोल से, ठीक है, हमारी अर्थ की पोल के पॉइंट से जब वो हमारे ट्रॉपिकल रीजन की तरफ मूव करती हैं तो वो हमारी कोल्ड धाराएँ होती हैं, ठीक है। बेसिकली ये सब कारण होता है इसमें, जब जो ग्रेविटेशनल पुल होता है, जो खिंचाव होता है, उसके कारण हमारे जो ओशन वाटर होते हैं उनमें मूवमेंट आता है, ठीक है। Then next question is what are tides and how are they caused? Basically tides होता क्या है, ठीक है, ज्वार क्या होता है and how they are cause, और ये कैसे कॉज होता है, मीन्स कि ये टाइड कैसे बनता है और किस कारण से जो है हमारा टाइड्स जो है वो देखने को मिलता है हमें समुद्र में। The rhythm rise and fall, जिस रिदम से, जिस भी रिदम से हमारा पानी जो होता है, जब हमारा जैसे, अम, अब टाइड मतलब देखिए टाइड मतलब बेसिकली वो होता है कि जब चंद्रमा मतलब जो हमारा चंद्र है, हमारे जो मून है वो और जब सूरज, ठीक है, उसकी जो आकर्षण शक्तियाँ होती है, मीन्स कि उसको जब उन किसी चीज़ को आप आकर्षित करते हो तो वो उसकी आकर्षित शक्तियाँ, तो जब चंद्रमा और सूरज की आकर-, आ-, आकर्षण वाली शक्तियों के कारण जो हमारा ओशन होता है उसमें जल को ऊपर उठने या नीचे गिरने में, ठीक है, उसी को हम ज्वार कहते हैं, यानी कि टाइड कहते हैं। जब वो धीरे धीरे जल हमारा ऊपर की ओर आता है, धीरे धीरे हमारा नीचे की ओर जाता है, तो उसी को हम टाइड कहते हैं, यानी कि ज्वार कहते हैं। तो यही कह रहा है कि the rhythm rise and fall of ocean water, जैसे जैसे हमारे समुद्र का पानी ऊपर की ओर बढ़ता है या नीचे की ओर गिरता है, twice in a day is called a tide, मतलब दिन भर में दो बार ऐसा होता है तो उसी को हम टाइड कहते हैं, ठीक है। Tide are caused by the gravitational force exerted by the sun and the moon on the earth surface. जैसा कि मैंने आपको बताया कि ये टाइड जो होता है वो गुरुत्वाकर्षण जो एनर्जी होती है, जो पावर होती है, ठीक है, मतलब गुरुत्वाकर्षण जो शक्ति होती है, ग्रेविटेशनल फोर्स, वो लगाया जाता है सन और मून के द्वारा, ठीक है, सूरज और चंद्रमा के द्वारा जब ये फोर्स लगाया जाता है हमारी अर्थ की सतह पर, तब ये हमारा टाइड जो है वो होता है। जब उसकी जो पावर होती है वो जब हमारे अर्थ की सरफेस पे पड़ती है सन और मून की ग्रेविटेशनल फोर्स, तो उसकी वजह से हमारा टाइड जो है वो जनरेट होता है, ठीक है। What are ocean currents? क्या होती है समुद्री धाराएँ? करंट्स यानी धाराएँ, ठीक है। The streams of water flowing constantly, जो हमारी धारा होती है, पानी का जो बहाव होता है, धारा होता है, वो निरंतर कॉन्स्टेंटली क्या है, फ्लो करता रहता है, निरंतर वो बहता रहता है ऑन द ओशन सरफेस, हमारी समुद्र की सतह पर निरंतर वो हमारी पानी की धाराएँ बहती रहती है इन अ डेफिनेट डायरेक्शन, एक निश्चित दिशा में। यानी कि अगर पानी है, पानी अगर लेफ्ट से राइट की तरफ मूव कर रहा है तो ये क्या है, डेफिनेट डायरेक्शन है, इसका क्या है, निश्चित डायरेक्शन है, तो ये इसी मूवमेंट में हर वक्त फ्लो करती रहती हैं, ठीक है। ये हमारी ओशन की सतह पर डेफिनेट डायरेक्शन में मूव करती रहती है निरंतर। आर कॉल्ड ओशन करंट, इसी को हम कहते हैं समुद्री धाराएँ। The ocean current में बी वार्म और कोल्ड, ओशन की जो धाराएँ होती हैं या तो वो गर्म होंगी या तो फिर वो ठंडी होती हैं, ठीक है। दो तरह का हमारा ओशन करंट होता है, धाराएँ होती हैं, या तो गर्म या तो ठंडी। The next question is give reason. आपको यहाँ पे कुछ क्वेश्चंस पूछे जाएँगे, आपको यहाँ पे रीजन बताना है कि ऐसा क्यों है। पहला क्वेश्चन कहता है कि ओशन वाटर इज सॉल्टी, नम मतलब हमारा जो समुद्र का पानी होता है वो खारा क्यों है, सॉल्टी क्यों है। तो ocean water is a salty because it contain a large amount of salt. Ocean का पानी यानी कि हमारी समुद्र का, महासागर का पानी जो होता है वो खारा इसलिए होता है क्योंकि वो बड़े पैमाने पे बड़ी मात्रा में नमक उसके अंदर घुला हुआ है, ठीक है। सॉल्ट उसमें क्या है, पूरी तरीके से डिजॉल्व्ड है, इसीलिए जो हमारा समुद्र का पानी होता है वो नमकीन और खारा माना जाता है, यानी कि है, इसलिए उसको माना भी जाता है। The salt present in ocean water is mostly sodium chloride. जो नमक, जो खारापन हमारे ओशन के, समुद्र के पानी में प्रेजेंट है, ठीक है, वो जो हमारे, अ, ओशन के पानी में है वो क्या है, ज़्यादातर वो सोडियम क्लोराइड होता है, ठीक है। और या तो फिर वो कॉमन सॉल्ट जो हम कंज्यूम करते हैं, जो हम खाते हैं, यानी कि टाटा नमक जैसे आप लोग जो भी नमक खाते होगे वो नमक भी हमारे ओशन के वाटर में पाया जाता है, या तो फिर वो सोडियम क्लोराइड ज़्यादातर पानी में मिला होता है, इसीलिए हमारा समुद्र का पानी जो होता है वो खारा पाया जाता है। Next question is the quality of water is deteriorating. जो हमारी पानी है, ठीक है, पानी, ये कह रहा है कि जो हमारी पानी है, ठीक है, वाटर जो है उसका क्यों डिटोरिएटर होता है, मीन्स कि उसका क्यों जो वाटर का क्वालिटी है, मीन्स उसकी जो खूबी है, क्वालिटी है, वो क्यों बिगड़ती जा रही है, ठीक है, मीन्स कैसे ख़राब हो रही है। तो the water quality is deteriorating, जो पानी का हमारे क्वालिटी है वो ख़राब इसलिए हो रहा है बिकॉज ऑफ ह्यूमन एक्टिविटी। हम इंसान की गतिविधियों के कारण ही हमारा पानी का जो क्वालिटी था वो अब ख़राब होता जा रहा है, धीरे धीरे दिन पर दिन बेकार होता जा रहा है। पहला, ह्यूमन ऐसी कौन सी एक्टिविटीज़ करते हैं, ऐसी कौन सी गतिविधियां हैं जो इंसान द्वारा की जाती हैं, जैसे डिफॉरेस्टेशन, ठीक है, पेड़ काटते जा रहे हैं, डिफॉरेस्टेशन हुआ जा रहा है, ठीक है। दूसरा, throwing garbage and other wastage in water bodies, गंदगी वगैरह कूड़े कचरे जो है पानी में फेंक दिए जा रहे हैं, उसकी वजह से भी हमारी जो नदियां हैं वो ख़राब होती जा रही हैं, उनका पानी ख़राब होता जा रहा है। और ऑब्वियस सी बात है, जैसा कि आप लोग को पता है, मैंने आपको बताया है कि जो हमारा पानी है, ठीक है, 99% जो पानी है वो हमारे अर्थ के सरफेस पे 99% पूरा पानी से घिरा हुआ है, लेकिन उसमें से सिर्फ 12% ही पानी ऐसा है जो हमारे पीने लायक है, कंज्यूम करने लायक है। बाकी का बचा हुआ पानी जो है वो पूरा का पूरा खारा पानी है, ठीक है। तो आप सोचिए कि 12% पानी में भी आप जो है गार्बेज डाल दे रहे हो, वेस्ट डाल दे रहे हो, पेड़ पौधे काटते जा रहे हो, तो क्या बचेगा, वो पूरा ख़राब होता जाएगा। तो जाहिर सी बात है कि दूसरे के देश वालों जो पानी की प्रॉब्लम्स फेस कर रहे हैं वो क्यों कर रहे हैं, इसी कारण से कर रहे हैं क्योंकि पानी इतना ज़्यादा वेस्ट हो रहा है, इतना ज़्यादा गंदा होता जा रहा है कि पानी है ही नहीं। इसीलिए भले ही भरपूर पानी है हमारे दुनिया में, हमारे देश में, लेकिन पानी पीने लायक वाला पानी तो कम है। अगर आप उसको वेस्ट करते हो, उसको डिस्ट्रॉय करते जाते हो, तो आपके लिए जाहिर सी बात है आने वाले फ्यूचर में आपके पास पानी नहीं बचेगा। तो डिफॉरेस्टेशन, पेड़ का कटाव होने की वजह से क्या हो रहा है कि जो हमारा प्रेसिपिटेशन और ये सब जो प्रोसेस होता है जिसके थ्रू हमारा फ्रेश वाटर रेन बनता नहीं है, ये सारी प्रोसेस नहीं हो पाते। डिफॉरेस्टेशन करेंगे तो एटमॉस्फेयर ख़राब होगा। और दूसरा, केमिकल्स रिलीज फ्रॉम इंडस्ट्रीज, जो हमारी बड़े बड़े उद्योग खुल गए हैं, इंडस्ट्रीज़ खुल गई हैं, उनसे भी जो हमारा केमिकल्स निकलता है वो पानी में लोग जाके डिज़ोल्व हो जाता है, तो वो भी हमारा कहीं ना कहीं वाटर को खा वाटर की क्वालिटी जो है वो क्या कर दे रहा है, ख़राब कर दे रहा है। Increase use of fertilizer and pesticide, अब जो हमारे खेतों में जो पानी होता है, नहरों में जा कर के मिल जाता है वो कहीं ना कहीं, तो हमारा जब उस पानी को खेतों में डाला जाता है, ड्यू टू वहाँ पे आप उसमें इतना फर्टिलाइज़र, इतना पेस्टिसाइड्स, इतने केमिकल्स का यूज़ करते हो कि जो पानी आपके खेतों से निकलता है वो भी केमिकल से भरा हुआ होता है। और जब वो नहरों में जा कर के पानी मिलता है, जैसे ही पानी मिलता है तो वो बाकी के पानी को भी ख़राब कर देता है। तो बेसिकली क्या है कि आपके जो भी चीज़ें जा कर के पानी में मिलती हैं, गंदगी, चाहे वो केमिकल हो, गार्बेज हो, वेस्टेज हो या जो कुछ भी हो, वो कहीं ना कहीं आपकी वाटर की क्वालिटी को, आपके वाटर जो अच्छे पानी है उसको भी बर्बाद धीरे धीरे कर रहा है, डिटोरिएटिंग कर रहा है। तो ये कारण है कि हमारा जो क्वालिटी ऑफ वाटर है वो धीरे धीरे नष्ट होता जा रहा है।
फिर नेक्स्ट क्वेश्चन कहता है कि टिक द करेक्ट आंसर. यहाँ पे आपको एमसीक्यूज दिए हुए हैं, यहाँ पे आपको सही आंसर को टिक करना है। तो पहला क्वेश्चन कहता है कि the process by which water continually changes its form and circulate between ocean, atmosphere and land. वो प्रोसेस आपको बताना है जिसके थ्रू पानी जो होता है वो कंटिन्यूअस चेंज करता है अपने आकार को, अपने फॉर्म को और सर्कुलेट होता है, ठीक है। वो पूरा एक जगह से दूसरे जगह सर्कुलेट होता है between ocean, atmosphere and land, यानी कि हमारे समुद्र, वातावरण और ज़मीन, इन तीनों जगह पे क्या होता है वो अपने फॉर्म को चेंज करके, अपने प्रकार को चेंज करके बार बार सर्कुलेट होता रहता है। तो उसको हम क्या क्या कहते हैं? वाटर साइकिल कहते हैं, टाइड कहते हैं या ओशियन करंट, यानी कि ज्वार कहते हैं या समुद्री धाराएं कहते हैं या पानी का साइकिल यानी वाटर साइकिल कहते हैं। तो वाटर साइकिल प्रोसेस जो होता है वो सर्कुलेट होता है हमारे ओशियन, एटमॉस्फेयर और लैंड के बीच में। तो आंसर हो जाएगा हमारा water cycle. Next question is generally the warm ocean current originate near. जो हमारा गर्म समुद्र का जो धाराएं होती हैं वो कहाँ से पैदा होती हैं, ओरिजिनेट होती हैं? जैसा मैंने आपको बताया कि इक्वेटर से पोल की तरफ जो धाराएं जाती हैं वो वार्म होती हैं। तो pole, equator, none of these. तो इक्वेटर हमारा आंसर हो जाएगा क्योंकि इक्वेटर से यानी कि ट्रॉपिकल रीजन से जो धाराएं निकलती हैं वो हमारी वार्म होती हैं और जो पोल से निकलती हैं वो हमारी कोल्ड होती हैं। तो equator is our answer. Next question is the rhythm rise and fall of ocean water twice in a day is called. जिस रिदम से यानी कि निरंतर जो है वो पानी का बढ़ाव होना और फिर घटाव होना, राइज एंड फॉल होना हमारे समुद्र के पानी का दिन में दो बार, उसे हम क्या कहते हैं? टाइड कहते हैं, वेव कहते हैं या ओशन करंट। तो हमारा जो टाइड होता है, ज्वार होता है, वो जो है हमारे पानी के ओशन के वाटर में जो है राइज एंड फॉल लाता रहता है, ठीक है, दिन में हमारे दो बार, इसीलिए उसको हम टाइड कहते हैं, ज्वार यानी।
Then next question is match the following. यहाँ पे कुछ मैच द फॉलोइंग दिए हुए हैं। कैस्पियन सी, ये क्या है? हमारा एक समुद्र के बारे में बता रहा है, उसका नाम है कैस्पियन सी, जो एक लार्जेस्ट झील है, लेक है, ठीक है, उसका नाम कैस्पियन सी है। टाइड, ज्वार यानी periodic rise and fall of water, एक पीरियड बंधा होता है जब वो बढ़ता है और घटता है पानी का जो लेवल होता है। फिर सुनामी, स्ट्रॉन्ग सेस्मिक वेव्स, जो हमारी भू-, भूकंपी तरंगे होती हैं, एक जो स्ट्रॉन्ग वाली ताकतवर जो होती है वो हमारी सुनामी लाती है। ओशियन करंट यानी streams of water moving in definite path, जो धाराएँ होती हैं पानी की वो मूव करती हैं एक निश्चित डायरेक्शन में, पाथ में, वही हमारी ओशियन धाराएँ होती हैं यानी समुद्री धाराएँ होती हैं, ओशियन करंट जिसको हम कहते हैं।
Next question is for fun be a detective. आप यहाँ पे एक डिटेक्टिव बन जाओ। फन के लिए कुछ क्वेश्चंस दिए हुए हैं। पहला कहता है कि the name of one river, एक रिवर का नाम है, is hidden in each of the sentences below spot. वो हर जो नीचे सेंटेंस दिए हुए हैं उसमें छुपा हुआ है, तो आपको उसको स्पॉट करना है। क्या है एग्जाम्पल दिया हुआ है, Mandra, Vijayalakshmi and Surendra are my best friend. ठीक है, तो एग्जाम्पल है हमारा, इसमें रवि जो है हमारा वो क्या है, एक नेम ऑफ रिवर है जो इन सारे सेंटेंस में नीचे छुपा हुआ है। ठीक है, द नेक्स्ट है the snake charmer Basti stables where horses are housed and the pile of wood are caught fire accidentally. Hint है another name of river Brahmaputra. Brahmaputra का दूसरा नाम जो है वो, वो है ईस्टा, जो हमारे इस पूरे सेंटेंस में छुपा हुआ है। ठीक है, next question is the conference manager put had material for reading and, uh, a pencil for each partic-, participant. एक कॉन्फ्रेंस मैनेजर हुआ जो वहाँ पे हुआ और वहाँ पे कुछ रीडिंग के लिए मटेरियल और पेंसिल हर एक पार्टिसिपेंट को दिया गया। तो क्या हो जाएगा, हिंट दिया है a distributary on the Ganga Brahmaputra delta. जो हमारी गंगा ब्रह्मपुत्र डेल्टा का डिस्ट्रीब्यूशन हुआ वो क्या है, पद्मा। ठीक है, आइदर जेलसी और anger cause a person fall, मतलब कि जलन और जो गुस्सा ये इंसान को क्या कर देता है, नीचे ला देता है, पर्सन को फॉल कर देता है। नेम ऑफ जूसी फ्रूट, यहाँ पे हिंट दिया हुआ है कि आपको एक जूसी फ्रूट का नाम बताना है, तो वो हो गया हमारा orange. Next question is Bhavani germinated the seeds in a pot. Bhavani ने क्या किया, एक सीड जर्मिनेट किया, लगाया पॉट में। हिंट है look for her in West Africa. यहाँ पे हिंट दिया है कि आप देखो वेस्ट अफ्रीका में, तो ये हमारा नाइगर कहलाता है। Next question is I am a zonal champion now declare the excited athlete. हम क्या हैं, एक जोनल चैंपियन हैं अब, और हमें ये डिक्लेयर करते हुए काफ़ी एक्साइटेड हो रहा है एथलेटिक। तो हिंट दिया है कि the river that has he biggest basin in the world. यहाँ पे रिवर है जो यहाँ पे बहुत बड़ा बेसिन है वर्ल्ड के अंदर, वो हमारा कौन सा रिवर है, अमेजॉन रिवर है। ठीक है, the tiffin box roll down and the food fell in dusty. Tiffin गिर गया और खाना जो है वो ख़राब हो गया, गंदा हो गया। पॉथोलेस, हिंट दिया है rise in India and journey through Pakistan. जो हमारा जर्नी है वो पाकिस्तान के थ्रू और इंडिया में राइज लाया, तो वो क्या कहलाता है? Indus. Malini lean against the pole when she felt that she was going to faint. जो मालिनी थी वो जा कर के पोल से यानी कि किसी एक खंबे से सट के खड़ी हो गई जब उसे ये एहसास हुआ कि वो जो है वो बेहोश होने वाली है। हिंट दिया है हर डेल्टा इन इजिप्ट, वो जो डेल्टा है वो कहाँ है? इजिप्ट में फेमस है, उसका नाम है Nile. Samantha mesmerised everybody with her magic trick. Samantha जो है वो हर किसी से अपने जादू के बारे में फुसफुसा रही है, जादू के जो तरीके हैं, ट्रिक्स हैं, उनके बारे में सबसे बता रही है। हिंट दिया है London is situated on her estuary. तो हमारा जो लंदन है वो कहाँ सिचुएटेड करता है? स्टोरी में, जो उसका नाम क्या है? थेमस। इन दिस नेबरहुड, उसके पड़ोस में, please don't yell owners of this house like to have a peace. उसने क्या किया, ओनर से कहा कि हाउस को काफ़ी शांति है यहाँ पे। Warn my father when we move into our new flat. उसने वॉर्न किया मेरे फा-, फादर को कि जब हम वहाँ पे मूव कर रहे थे नए फ्लैट में कि यहाँ पे नेबरहुड में ज़्यादा हल्ला वल्ला नहीं होता है, तो जो ओनर था हाउस का उसने ये बोला कि हमेशा हमें यहाँ शांति रखनी होगी। तो कलर क्या बताया है? Yellow. Write the following words, Markle और go in said the teacher to the little boy in KG class. Teacher ने यहाँ पे कहा कुछ वर्ड्स जो हमारे एक, अ, छोटे से बच्चे केजी क्लास के कहा, ये राइम है विथ बैंगो, तो इसका नाम था Congo. Now make some more on your own, ask your classmate to spot the hidden name. You can do this with any name that of a lake, mountain, trees, food, school items etcetera. तो चैप्टर यहीं फिनिश होता है। अगर आपको इस चैप्टर से रिलेटेड क्वेश्चन आंसर में कोई भी क्वेरीज होती है, कोई भी दिक्कत होता है, आप कमेंट सेक्शन में कमेंट करके पूछ सकते हैं। And thank you so much. Hope आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा।